हल्दीराम ने अपनी दुकान की शुरुआत एक छोटी सी दुकान से की थी, लेकिन अब हल्दीराम पूरे भारत में राज कर रही है। हल्दीराम की तरक्की इतनी आगे बढ़ गई कि अब ये videocon को खरीदने में जुटी हुई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिवालिया कानून के तहत बिक रही videocon को हल्दीराम के साथ साथ आठ अन्य निवेशकों ने खरीदने की इच्छा जताई है। दरअसल आठ निवेशकों ने औपचारिक तौर पर एक्सप्रेशंस ऑफ इंटरेस्ट जमा किया है। हल्दीराम के अलावा भी एक सरकारी ऑयल एंड गैस कंपनी के और स्ट्रेटेजिक और फाइनेंशियल इन्वेस्टर्स शामिल हुई है। आपको बता दें कि देश में कई कंपनियों पर देनदारी नहीं चुकाने के चलते मामला बैंक करप्सी कोर्ट में गए थे, जिसके बाद videocon के लिए खरीदार ढूँढने की प्रक्रिया औपचारिक रूप से अगस्त में शुरू हुई थी। दरअसल वीडियोकॉन इंडस्ट्रीज का कारोबार कई क्षेत्र में फैला हुआ है। इस कंपनी पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगुवाई वाले लेंडर्स के ग्रुप का बीस हजार करोड़ रुपए बकाया है, जिसके चलते इसने खुद को दिवालिया घोषित कर दिया। वीडियोकॉन इंडस्ट्रीज ऑयल बिजनेस में घाटे के कारण संकट में आई थी। दरअसल कंपनी ने कुछ असेट्स बेचकर बैंक कर्ज चुकाने की कोशिश की, लेकिन उसमें उसे खास कामयाबी नहीं मिली। बैंक 2016 से विभिन्न स्कीमों के तहत समाधान की कोशिश कर रहे थे। बता दें कि वीडियोकॉन इंडस्ट्रीज के चेयरमैन वेणुगोपाल धूत के खिलाफ सीबीआई जांच भी चल रही है। ये मामला आईसीआईसीआई बैंक की एमडी चंदा कोचर के पति दीपक कोचर से जुड़ा हुआ है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.